Hey friends, welcome to my YouTube channel easy solution motor sports में। आज हमारे पास motul का five one double zero grade का engine oil है 15W50। जो engine oil की हम बात करेंगे कि ये कौन से बाइक में डलता है, क्या बेनिफिट रहते हैं, ये engine oil डालने से इंजन में क्या क्या चेंजेस आते हैं, ऑयल ड्रेन इंटरवल क्या है, सारे डिटेल इस वीडियो में हम मैं देने वाला हूँ। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my YouTube channel, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। और ये कोई स्पॉन्सरशिप वीडियो नहीं है, हमने यूज़ किया है और उसके बाद मैं ये वीडियो डाल रहा हूँ। आप देख सकते हैं हमारे पास motul 5100 engine oil है जो ऑन रोड, ऑफ रोड और वी ट्विन इंजन के लिए बना हुआ है। एम ए टू एस्टर ग्रेड का ये engine oil है जो बहुत ही बेहतरीन engine oil आता है। 1 लीटर पैक में है हमारे पास। अब इसका बेनिफिट क्या है, तो जब भी हम इसको डलवाते हैं engine oil में, तो engine oil तो इसका जो इंजन का जो नॉइज़ होता है वो बहुत ही रिड्यूस होता है। जब आप एक बार डलवाओगे तो आपको पता चलेगा कि कितना इंजन का नॉइज़ है वो रिड्यूस होता है। उसके बाद जो इंजन का वाइब्रेशन है, क्लच दबाने पर जो वाइब्रेशन आता है या नॉर्मली जो वाइब्रेशन है वो भी कम हो जाता है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से बाइक में हम डाल सकते हैं। तो अगर बाइक्स की बात करें तो हीरो में सी बी जेड एक्सट्रीम में डाल सकते हैं, पल्सर 150 180 में हम इसको डाल सकते हैं, अपाची आर टी आर 160 180 में हम इसको डाल सकते हैं, होंडा यूनिकॉर्न 160, सी बी 200, उन सभी जो 150 सीसी या उसके ऊपर के जो इंजन है उसमें हम आराम से इसको डाल सकते हैं। रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 में भी इसको डाल सकते हैं, उसमें भी ग्रेड सेम ही मिलता है, पर हमें उसमें 2.5 लीटर engine oil डालना, डालना होता है, तो उस तरीके से हमें मेज़रमेंट करके उसमें डालना पड़ता है। अब अगर ऑयल ड्रेन इंटरवल की बात करूँ मैं, तो ये engine oil 5000 किलोमीटर 6000 किलोमीटर भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, पर उसमें आपको टॉपअप करना पड़ेगा। पर इंडिया में ऐसी कोई है नहीं कि सब लोग उसको चेक करके टॉपअप करें। तो मैं आपको बताऊंगा कि एवरी 3000 किलोमीटर पे हमें engine oil, कोई भी engine oil हो, अगर सेवन वन डबल जीरो ग्रेड का engine oil लेते हो आप, फिर भी हमें 3000 किलोमीटर पे उसको चेंज करवाना है, क्योंकि उसकी जो विस्कोसिटी है वो कम हो जाती है और इंजन की जो परफॉर्मेंस है वो उसको डाउन करता है। तो एवरी 3000 किलोमीटर पे हमें engine oil चेंज करवा देना है। अगर इसकी प्राइस की बात करूँ मैं तो 640 रुपये इसकी एम आर पी है अभी 2024 में, और आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। इसकी प्राइस अराउंड 600 आसपास होगी ऑनलाइन भी। और ऐसे ही नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए please subscribe my YouTube channel. Thank you.